Jamia Millia Islamia में M A Sociology के लिए जो भी स्टूडेंट्स एंट्रेंस एग्जाम दिए थे, फाइनली आज उनका रिजल्ट आ चुका है। इस तरीके से और भी रिमेनिंग कोर्सेज है, जैसा कि मैंने पिछले इस वजह से ही एक वीडियो बनाई थी कि जिन कोर्सेज़ का रिजल्ट अभी तक नहीं आया उनका भी रिजल्ट आ जाएगा। बस फ़र्क ये है कि थोड़ा सा आपको पेशेंस रखना होगा। ये डिपेंड करता है एडमिनिस्ट्रेशन पे कि वो कभी भी अपलोड कर दें, तो ये थोड़ा सा ध्यान है कि आप लेट हो सकता है, मतलब ऐसा नहीं लेट हो सकता है, लेकिन इसका ये भी मतलब नहीं होता कि आपका रिजल्ट नहीं आएगा। बट अब हम फाइनली इस पे आ रहे हैं M A Sociology पे। ये फर्स्ट लिस्ट है, इसमें जो भी चीज़ें इंपॉर्टेंट होगा वीडियो एंड तक देखिए, वो मैं क्विक में बता दूंगा। सबसे पहले एडमिशन का प्रोसीजर की बात करें तो दो दिन में पाँच जनवरी से छः जनवरी के बीच में अप टू वन पी एम, यानी कि एक बजे तक, यानी कि आप ध्यान रखें कि नाइन ए एम में आपको एंट्री ले लेना है कॉलेज में एडमिशन के लिए पाँच तारीख को। अब उसके बाद इसके आगे जो इंपॉर्टेंट चीज़ है ये है office of department of sociology में आपका एडमिशन का प्रोसीजर कंप्लीट किया जाएगा। दूसरे ये भी ध्यान रहे कि आपका जो time table है क्लासेस का वो आ चुका है, वेबसाइट पर जाकर चेक कर लीजिएगा एक बार। हमने उसके रिगार्डिंग एक वीडियो बनाया है कि कैसे चेक कर सकते हैं। अब उसके बाद अगर हम आगे बात कर लें तो ये सारा आपसे डॉक्यूमेंट्स मांगा जा रहा है। डॉक्यूमेंट्स में सबसे पहले एडमिट कार्ड और रजिस्ट्रेशन फॉर्म, एटलीस्ट चार फोटो लेकर जाएंगे। लास्ट ईयर का मार्कशीट यानी कि ग्रेजुएशन का, बर्थ सर्टिफिकेट अगर नहीं है तो टेंथ की मार्कशीट, परमानेंट एड्रेस में voter ID, driver licence, Aadhaar card, कोई भी एक documents, Muslim OBC ST candidate और पीडब्ल्यूडी कैटेगरी के स्टूडेंट्स को उसको अपने कैटेगरी का सर्टिफिकेट सबमिट करना होगा और कश्मीर के स्टूडेंट्स को इस बार उनको डोमिसाइल सर्टिफिकेट सबमिट करना होगा। इसके बाद अगर हम बात कर लें तो कैरेक्टर सर्टिफिकेट आपसे मांगा जा रहा है, यानी जहां से आपने लास्ट इंस्टीट्यूशन अटेंड किया था, एंड ब्लड ग्रुप, ये सर्टिफिकेट के फॉर्म में आपको देना होगा। और अगर बाय the way आपका गैप है तो एफिडेविट देना होगा गैप कि आप उस टाइम में क्या कर रहे थे उस गैप के लिए। उसके बाद अगर हम आगे बात करें तो आपसे एफिडेविट मांगा जा रहा है अगेन कि आप किसी भी टाइप का रैगिंग वगैरह में इंडल्ज नहीं होंगे उसके लिए। ये दो एफिडेविट हो गए, एफिडेविट होगा एक स्टूडेंट्स के बिहाफ में और एक पेरेंट्स के बिहाफ में। एंड अगेन थर्टीन में बात कर लें, ध्यान रहे जैसे ही जब आपका एडमिशन का प्रोसीजर कंप्लीट कर लिया जाएगा तो आपको ए फोर साइज का फीस स्लिप मिलेगा। उसके बाद ये स्लिप लेकर जामिया के अंदर में दो बैंक है, बैंक ऑफ इंडिया और इंडियन बैंक, दोनों में किसी बैंक में तो वहाँ पेमेंट करेंगे। पेमेंट करती ही वहाँ पे जो काउंटर पे बैठा रहेगा वो साइन करेगा एंड उसका हाफ पार्ट यानी इस स्लिप का हाफ पार्ट वो खुद रख लेगा। एक पार्ट इसका जो जहाँ आपने एडमिशन लिया था, जो मैं इंडिकेट करके दिखा रहा हूँ, आपने जहाँ एडमिशन लिया वहाँ जाके सबमिट करेंगे और बाकी ये जो रिमेनिंग पार्ट है वो बैक टू बैक घर लेकर चले आएंगे। एक और इंपॉर्टेंट बात, अगर by the way seat vacant रहता है तो नेक्स्ट लिस्ट बारह को निकलेगा, लेकिन ध्यान रहे बारह को ना निकल के तेरह को निकलता है। उसके बाद इसमें जो भी चीज़ें था वो हमने बता दी आपको। अगेन इसमें एक इंपॉर्टेंट बात ये भी है, जो भी चीज़ें ले जाएंगे एक ओरिजिनल सब, मतलब सारे ओरिजिनल सर्टिफिकेट के साथ साथ सभी का एक जीरोक्स भी लेकर जाएंगे।
देन आपको कोई भी दिक्कत नहीं। हाँ, खासकर एफिडेविट का जीरोक्स ले जाने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि एफिडेविट ऑलरेडी आप बनवा कर ले जाएंगे तो उसे जीरोक्स करने करवाने की ज़रूरत नहीं, बट बाकी इसके अलावा जो भी डॉक्यूमेंट्स है वो जीरोक्स के फॉर्म में लेकर जाना होगा। इस बार कट ऑफ की बात कर ले तो जनरल का 68 है, मुस्लिम का 59, 48 मुस्लिम वुमेन, मुस्लिम ओबीसी एसटी का और मुस्लिम वुमेन का 51 कट ऑफ गया है और जम्मू कश्मीर के स्टूडेंट्स का 49.50 गया है। और उसके बाद अगर हम बात करें तो उन्हें स्टूडेंट्स का कैटेगरी के हिसाब से, रोल नंबर के हिसाब से आ, नाम मेंशन है। जैसे जनरल का, जनरल में जिनका नाम है वो जनरल का है, मुस्लिम में जिनका नाम है उनका मुस्लिम में है, मुस्लिम ओबीसी में जिस तरीके से जिनका नाम है उनका मुस्लिम ओबीसी में है, मुस्लिम वुमेन में भी इस तरीके से कैटेगरी वाइज के हिसाब से है। अब एक बात और एट द एंड में इंपॉर्टेंट बात बता दूं, जैसे कि जिन स्टूडेंट्स जो मुस्लिम कैटेगरी के स्टूडेंट्स हैं उनका अगर देखा जाए तो लिस्ट में मुस्लिम में आएगा नाम, या अगर बाय द वे जनरल में भी आएगा ना तो उनको मुस्लिम का एफिडेविट बना कर देना होगा। इस तरीके से मुस्लिम वुमेन के साथ भी सेम सीन है और मुस्लिम ओबीसी के साथ भी सेम सीन है। आई होप वीडियो आपको क्लियर होगा, हो गया होगा। Thank you for watching this video. Jamia के अपडेट से बने रहने के लिए इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thank you.